हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं Bharat Live. मैं हूं संतोष कुमार। आज हम जिन शख्सियत से मिलने जा रहे हैं वो संजय सर हैं, जो कि यूपीएससी और BPSC के लड़कों को पटना में हिस्ट्री पढ़ाते हैं और इनकी कोचिंग का नाम सीएमई है। हम इनसे ये जानने की कोशिश करेंगे कि अभी हाल ही में जो BPSC की परीक्षा हुई है और परीक्षा पत्र को रद्द कर दिया गया है, इसलिए कि ये मामला आया है कि लीक हो चुका है प्रश्न पत्र। इसी संदर्भ में हम सर से बात करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि आगे छात्र लोग क्या करेंगे। तो सर, आपका Bharat Live में बहुत बहुत स्वागत है।
संतोष जी, आपको और आपके पूरे चैनल टीम को बहुत आभार कि आपने इस विषय पे हमें बोलने का मौका दिया और आप यहाँ पे आए। सबसे पहली बात है कि जो ये लीक वाला प्रकरण है बड़ा दुर्भाग्यपूर्ण है और हम सभी कल शाम को जो ये पता चला तो बहुत आहत हुए हम लोग और हम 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 शिक्षक समुदाय और छात्रगण और सभी लोग ये चाहेंगे कि जो हुआ है उस पर अच्छे से जांच करके कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जाए और हर लेवल पर एक ऐसी प्रक्रिया बनाई जा सके जिससे कि इसका असर पूरे ट्रांसपेरेंसी वाले फैक्टर पड़े, चाहे वो प्रीलिम्स हो, मेंस हो, इंटरव्यू हो, और आगे इसका दोहराव ना हो। और इस बात पर ए, मैं एक बात और भी रखना चाहूँगा कि पिछले कुछ वर्षों से Bihar लोक सेवा आयोग का काम बहुत काबिल तारीफ़ रहा और छप्पन सौ उनसठवीं से लेकर के अभी छियासठवीं तक की सारी परीक्षाएं कोविड के बीच में ही बहुत सक्रियता से लिया गया और बहुत सारे काम को अच्छा से किया गया। यहाँ तक कि बाहर में एक अच्छी आशाएं भी बनी। जैसे हम लोग दिल्ली विश्वविद्यालय और जवाहरलाल नेहरू से पढ़ाई किए और लंबा समय हमारा दिल्ली में गुजरा, तो एक परसेप्शन बना लोगों में कि आयोग बहुत अच्छा काम कर रहा है और हमें इस बात की कभी आशा तक नहीं थी, पर पिछली बार जो अंदेशा था उस अंदेशा में कुछ सच्चाई भी थी, वो इस बार स्पष्टता सामने आ गया। तो ये जो चूक है आज के दौर के लिए वो शुरुआत छोटे लेवल पे होता है बट वो बहुत बड़ा हो जाता है, तो इसको बहुत अच्छे से तहकीकात की जाए और इतना फुल प्रूफ सिस्टम बनाया जाए जैसे यूपीएससी में होता है कि आगे ये चीज़ ना हो। और, और एक भी तीसरी बात मैं बोलना चाहूँगा कि इसको राजनीतिकरण ना करके इस पर बच्चों के हित में ये काम किया कि सेशन भी बहुत लेट ना हो, इसको अता बिना मतलब कि बहुत लंबी न्यायिक प्रक्रिया में ना ढकेला जा सके, जांच हो, दोषियों पे कार्रवाई हो। पर आयोग ने भी बहुत अच्छे से काम किए हैं, तो जहां अच्छा है वहां पे तारीफ भी की जानी चाहिए, जहां कमियां हैं उसको ठीक किया जाना चाहिए, इस रूप में देखा जाए।
आप कहना चाहते हैं कि BPSC का जो कार्यकाल इधर रहा है पाँच सालों में, वो काफ़ी अच्छा रहा है?
आ, नहीं, तुलनात्मक रूप से ऐसा पाया गया है कि अन्य आयोग की तुलना में देखा जाए तो कई सारी परीक्षाओं को टाइमली लिया गया, ये बहुत सकारात्मक बातें हैं। हाँ, जो कमियां रही हैं, जैसे कि आपने देखा होगा पहले इंटरव्यू में पहले नाम और कई आधारों पर जिला पे समस्याएं होती थी, अब कोडिंग सिस्टम बनाया गया, उससे काफ़ी अच्छा फ़ायदा हुआ है। और अभी भी कुछ कमियां होंगी, हम हम लोग सभी बात को नहीं जा सकते। मैंने खुद जब मैं अठारह में पटना आया था तो मैंने खुद प्रोफेसर वाला इंटरव्यू दिया था और उसमें मेरे बहुत अच्छे मार्क्स भी थे, पर पॉइंट से मेरा अपना चॉइस नहीं मिल पाया था, पर बड़ी ईमानदारी से कोड सिस्टम था, गुप्ता जी के बोर्ड में पढ़ा था, तो मुझे पार मतलब नाम तक नहीं बोलने दिया जाता और कोई जिला का नहीं, और हम लोग लगातार गाइड करते हैं, तो इंटरव्यू में मुझे अच्छा लगा तुलनात्मक से पहले की अवस्था में। इधर मेंस भी हुए हैं तो उसमें काफ़ी अच्छा रहा है। हाँ, चौंसठवीं में कुछ कमियां रही हैं, जो कुछ लोगों के नाम नंबर कम किए गए तो उसमें पूरा जांच होनी चाहिए, उस पर माननीय न्यायालय ने भी उस पर देखा, तो जहाँ कमियां हैं वो वो ठीक किया जाए, मैं ये कहना चाह रहा हूँ। और कई काम को जो किया गया वो भी सराहनीय है। मेरा मतलब है कि कमियों को यथाशीघ्र ठीक किया जाए और बहुत डिले करवाने से कई बच्चों को भी दिक्कत होता है।
सर, छः लाख बच्चे से अधिक इसमें भाग लिए थे और इसमें से Bihar के ही छात्र नहीं थे, यूपी के, दिल्ली के और अन्य राज्यों से भी आते हैं। उन छात्रों को जो परेशानी हुई, उन छात्रों को आप क्या कहना चाहेंगे?
हाँ, ये तो इस पर मैं तो कहूँगा कि सरकार इस पे कुछ कार्रवाई करे और इसकी एक जिम्मेदारी निर्धारित की जाए। मैं तो यहाँ तक कहूँगा कि अगर छात्रों को मानसिक उत्पीड़न है तो उसके लिए तो आ, कुछ यही हो सकता है कि और टाइमिंग के लिए BPSC कैलेंडर जारी कर दे और यथाशीघ्र इस चीज़ को ठीक करे। और जो अन्य जो वित्तीय समस्याएं हैं, चूँकि एक गरीब छात्र के लिए बहुत दूर से आना, मैं कल कल पता चला कि लोग दूर दूर से बहुत मुश्किल से ट्रेन की टिकट खरीदे थे, और उसके लिए तो मैं कहूँगा कि कुछ ऐसा कदम Bihar सरकार उठाए, आयोग उठाए कि उनका जो आने जाने खर्चा और जो चीज़ें लगा हो उसको निर्वहन किया जाए, ताकि इसे एक जुर्माना वाली बात होगी। मतलब उचित कार्रवाई जो के अलावा ये भी किया जा सके तो मुझे बड़ा खुशी होगा।
माननीय प्रतिपक्ष के नेता तेजस्वी जी ने कहा है कि पाँच हज़ार रुपया दिया जाना चाहिए प्रत्येक छात्रों को, इससे आप कितना सहमत हैं?
देखिए, मैं तो खर्चा का नहीं बता सकता हूँ, लेकिन विपक्ष की भूमिका भी होती है कि सत्ता पक्ष की कमियों को उजागर करे, तो ये उन्होंने किया है तो बहुत सराहनीय है। और मैं तो कहूँगा छात्र हित में कि उचित रूप से जो भी हो समुचित, उसका हर उससे भी ज़्यादा भी सही हो तो और अच्छी बात रहेगी।
यानी आप मानते हैं कि कंपनसेशन सरकार को देना चाहिए?
आ, मेरा मैं इस पे बहुत सहमति व्यक्त करता हूँ, चूँकि जो छात्र हैं खुद कोरोना में बहुत समस्याओं में रहे हैं और उनमें उनको सहयोग मिलना चाहिए निश्चित रूप से।
सर, अंतिम प्रश्न आपसे ये जानना चाहते हैं कि अभी BPSC का जो परीक्षा हुआ और रद्द हो गया, ऐसे छात्र लोग काफ़ी डीमोटिवेटेड हो गए हैं, उनको लग रहा है कि मेरे साथ बहुत बड़ा मतलब हादसा हो गया। ऐसे वातावरण में आप छात्रों को क्या कहना चाहेंगे कि ऐसी स्थिति में कैसे अपने आप को मोटिवेट करें, कैसे आगे ले जाएं?
आ, ये सबसे सकारात्मक सवाल सवाल है। सबसे पहली बात कि जैसे हम लोग देखते हैं कि हमारे शरीर में आंखें आगे की ओर दी हुई हैं, ये कुछ इसलिए भी है कि हम आगे भी देखें, पीछे से सीख ले, सबक ले। पर मैं कहूँगा छात्रों को कि इस प्रकरण में सजग रहें, दबाव बनाएं, लेकिन इसी में अपना कीमती समय न बर्बाद करें। वो एक चौकआउट करे कि आगे क्या-क्या होने वाला है। जैसे अभी तुरंत अगले सप्ताह सीडीपीओ की परीक्षा है, तो वो अगर सीडीपीओ भरे तो सीडीपीओ के लिए काम करे। Bihar स्तर पे सचिवालय सेवा की परीक्षा है, उसको भी टारगेट करे। और जो भी अगर किसी का इंटरव्यू है तो इंटरव्यू टारगेट करे। यूपीएससी की परीक्षा जून में है तो जून वाली यूपीएससी इंटरव्यू को टारगेट करें। तो एक लक्ष्य बनाए कि हमको टारगेट करना है। दूसरा ये भी करें कि अगर उनका एग्ज़ाम अच्छा गया था तो मान के चलो उनका आगे भी एग्ज़ाम अच्छा जाएगा। हम लोग बहुत बार पीटी क्लियर करते थे, शुरुआत में एक दो बार पीटी नहीं भी हुआ था, पर जब होना शुरू हुआ तो हर बार हुआ, तो हर बार हुआ तो वो मानकर चले कि उनका इस बार अच्छा गया है तो उनका आगे भी अच्छा जाएगा। तीसरी पॉइंट एक और भी देखें, कुछ चीज़ों में पैटर्न चेंज किया, जैसे पॉलिटी के कुछ सवाल में टिपिकल आर्टिकल पे गया, एलेवेंथ शेड्यूल के जो 29 विषय है ग्राम पंचायत उस पर गया। तो जो प्रश्नों की प्रवृत्तियों में बदलाव हैं उनको देखें और अपनी तैयारी में उन बदलावों को एडअप करें, चाहे पॉलिटी में कुछ सवालों का बदलना हो या वर्ल्ड ज्योग्राफी मैप की बात हो या इकोनॉमिक डेटास की बात हो, तो कुछ सीख लिए जा सकते हैं, आगे के एग्ज़ाम को टारगेट किया जा सके। और एक सबसे बड़ी बात कि दो तरह का प्रसंग चलता रहता है संतोष जी, एक चलता रहता है सकारात्मकता का, वो हम 90-95% सकारात्मक रहें, एक नई ऊर्जा के साथ आगे बढ़ें, क्योंकि हमें इसी Bihar की व्यवस्था में रहना है। हमें, हम आयोग नहीं बदल सकते हैं, हम अपनी व्यवस्थाओं को बदल नहीं सकते हैं, इसमें सुधार की बात सोच सकते हैं। हम इस पे विश्वास रखें, हम विश्वास रखें कि बहुत सारे लोग जेन्युइनली पास करते हैं। अभी आपके सामने कई लोग मॉक इंटरव्यू के लिए देने आ रहे हैं, आप देख रहे हैं, और लगातार करीब हमारे यहाँ साढ़े चार सौ प्लस बच्चे जो मॉक दे रहे हैं, सब हमारे स्टूडेंट नहीं हैं, कई हमारे यहाँ पहले से जुड़े हैं, कई बाद में जुड़े हैं एक विश्वास पे। इनका एक मोमेंटम होता है। अभी सीडीपीओ की परीक्षा होगी, अगर हम विश्वास नहीं बनाएंगे तो कैसे होगा। हाँ, ये ज़रूर मैं आखिर में आग्रह करूँगा कि छात्र तो बहुत विश्वास वाले हैं, बिहारी छात्र तो इतने मेहनती हैं और बहुत आशाओं से फॉर्म को भरते हैं। आ, सरकार को, आयोग को, सबको ये चाहिए कि आगे इस प्रकार की जो गलतियाँ या इस प्रकार के जो वाकया हुए हैं वो आगे ना हो, तो हम सभी शिक्षकों को, छात्रों को और जो भी बिहारवासी हैं उनको गर्व की फीलिंग होनी चाहिए। ये शर्मिंदगी की बात है क्योंकि शायद पहली बार पेपर आउट हुआ है जो संज्ञान के साथ में, ऐसे कुछ बातें विकृतियाँ पहले भी थी। तो पर लास्ट में बोलूँगा कि आगे की ओर छात्र देखें और एक सकारात्मक ऊर्जा से बढ़ें, तभी अच्छा रहेगा। जी।
नमस्कार, ये थे सीएमई के डायरेक्टर संजय सर। इन्होंने बताया है कि छात्रों को क्या करना चाहिए और BPSC का जो परीक्षा अभी रद्द हुआ है उसको लेकर हतोत्साहित नहीं होना चाहिए। अगर आपका पेपर अच्छा गया है तो आगे भी अच्छा जाएगा, ऐसा सर का मानना है। बहुत बहुत धन्यवाद।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।